मैं इस समय औरिसा में हूँ, जिस तरीके से जम्मू मंदिरों का शहर है, औरिसा में भुबनेश्वर को भी मंदिरों का शहर माना जाता है जहां पर मंदिर होंगे, वहां पर मूर्तियां तो होंगी ही तो इस समय मैं जहाँ पर हूँ, बेलेश्वर में, वहाँ पर एक जगा है जहाँ पर इसी तरीके से खुबसूरत सी मूर्थियां बनाए जाती है आप मेरे पीछे लॉट बुद्धा का स्कल्प्चर देख पा रहे होंगे ये स्टोन काविंग करके स्कब्चर बनाये जाते हैं ज़स जगार पर मैं इस समय हूँ, यहाँ पर पूरे वरांड़ा में आपको अलग-अलग तरीके के स्कब्चर देखने को मिलेंगे ये गनपती की मूर्ती हो, लक्षमी मा की मूर्ती हो, अगवान शिफ की मूर्ती हो, लॉड बुद्धा की मूर्ती हो या उसके इलावा राधा कृष्ण की मूर्ती हो यह कह सारी वो मूर्तियां जो बाद में मंदिर में स्थापित होती हैं तो इस समय तो इन मूर्ति को आप अन-finished शक्ल में देख रहे हैंniejsze से कि इसको फिर प्र और बाद इस तरीके का बनाया जाएगा इसकी मंदर में स्थापना हो लेकिन फिलहाल स्टोन को काव करके बहुत डीटेल्ड नकाशी करके स्टाचूस तैयार कर दिये गए हैं ये आपको दिखाने का मकसद ये कि कहीं पर भी हम जाते हैं तो हर जगा की अपनी एक आर्ट होती है अपनी एक कल्चर होता है ये statues आपको दिखाने का मकसे दिए कि औरिसा का आर्ट से बड़ा करीबी रिष्टा है करीबी रिष्टा इस तरीके से कि आप किसी भी district में चले जाएं किसी भी region में चले जाएं हर जगा आपको अलग अलग तरीके के आर्टिस अलग अलग तरहां के कला का precision करते हुए नजर आएंगे हमने आपको रगुराजपूर भी दिखाया जहां पर पट चितर और पोर्ती चितर बनाया जाता है वहाँ पर भी कहीं सारे ऐसे आर्टिस हैं हालां कि ये परिवार बहुत कम रहे गए हैं जो अभी भी स्टोन काविंग करते हैं उसका कारण आप इस राधा कृष्ण की मूर्ति को जो अब ध्यान से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा काफी डीटेल्ड ये मूर्ति बनाई गई है और इस डीटेलिंग के काम में बड़ी मेहनत लगती है मेहनत इसलिए भी लगती है क्यूंकि क्यान्वस के उपर तस्वीर बनाना आसान होता है लेकिन जब आप पत्थर की नकाशी कर रहे होते हैं तो उसमें जोर भी लगता है उसमें आपका हाथ ठीक तरीके से अगर नहीं बैठता तो गलती हो जाती है तो पत्थर में नकाशी करते समय गलती की गुंजाइश नहीं रहती फिर आपको नया स्कल्प्चर बनाना पड़ता है या वो आर्टिस्ट जुसमें महारत हासिल लगते हैं वो ये बताते हैं कि किस तरीके से फो फिर मैनेश करते हैं कि उस एक पटिकलर एरिया में जहां पर उनसे गलती हो गई है कुछ बना कर उस मूर्ती को अभी भी प्रिजेंटिबल बनाया जा सके तो इस परिसर में जहां पर मैं अभी हूँ यहां पर पूरे वरांधा में कहीं सारी मूर्तीज बनाये गई हैं और यहां पर लोग को यह भी कहना है कि भगवानों की मूर्तियां जादा इसलिए बनाये जाते हैं क्योंकि यही मूर्तियां लोग खरीदना पसंद करते हैं, अपने घरों में लगाना पसंद करते हैं और यही से मूर्तियां जो हैं, वो मंदिर में भी ले जाए जाती हैं यह unfinished sculptures देखकर आपको यह मालूम तो चली गएा होगा कि यार्ट कितना मुश्किल है लेकिन अभी भी कुछ लोग ऐसे हैं जो इसे संभाल कर रखते हैं और इस आर्ट को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं